नमस्कार गुरक्पु न्यूज में आपका स्वागत है मैं सुने पांडे खबरों के विस्तार में जाने से पहले चलिए जल्दी जल्दी नज़र डालेते हैं आज की हेड्लाइन्स पर ग्राम स्वाराज अभियान के तहत आयोजित ग्राम स्वाराज दिवस में बहतर कारी करने वाले ग्राम प्रधान अधिकारी करमचारी हुए सम्मानित डीम ने कहा जिले के 105 गाओं में ग्राम स्वाराज अभियान के तहत 16 योजनाओं से पात्र व्यक्तियों को किया जा रहा ह संत्रिप्त कई सालों से फरार 25 हजार का इनामी खोराबार का हिस्टी सीटर चड़ा पुलिस के हथ थे SP सिटी विने कुमार सिन ने किया खुलासा मुखी मंद्री के प्राथ मिक्ता वाले विकास कारियों की मंडला युक्त अनील कुमार ने की समीक्षा दिये आवश्चत बिशा निर्दे वरिस्ट पुलिस अधिक्षक कर शलब माथूर के अधिक्षता में संपन हुई व्यापारी स्टुरक्षा प्रकोस्ट की बैठक व्यापारीयों की समस्याओं के निराकरण का SSP ने दिया निर्दे गोरखुर के गोरव अन्शू सिर्वास्तों ने IS की परिक्षा में पाई काम्यावी घरवालों ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर दी बढ़ाई लगातार तीन बार इंटर्वियों के बाद चौथी बार मिली सफलता CCTV कैमरे और कड़ी सुरक्षा के बीच सकुसल संपन हुई दस केंद्रों पर चल रही मदर साब बोर्ड की परिक्षा मुख्यमंत्री सामुहिक विवाह योजना के कारिक्रम अस्थल का डियम ने किया निरिक्षण दिया आवश्यक निर्देश कारिक्रम में स्वैम उपस्थित रहेंगे सियम योगी आदितनाथ गोरखपुर के अंजुमन तालिमाते दीन ने प्रतिभाशाली छात्र छात्राओं को किया पुरश्कृत कुषिनगर घटना की निस्पक्ष जाच की मांग को लेकर अखिल भारती विद्यारती परिशत के सदस्यों ने मंडला युक्त कारियाले के बाहर किया विरोध प्रदर्शन मिया सहाव इसलामिया इंटर कॉलेश से एंसी सी कैडिटों ने निकाली बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जन जागरुपता रैली आजाद भारत कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष केके शर्मा ने की प्रेस्वारता कहा सत्ता में आये तो बदल कर रख देंगे भारत की तस्वीर एक साल नई मिसाल चित्र प्रदर्शनी का जिलाजगारी के विजयन पांडेयन ने किया उदगाटन ग्राम स्वराज योजना के अंतरगत लगाया गया वार्ड नमबर एक में कैम्प जन प्रतिमिंधियों ने किया योजनाओं का रियल्टी टेस्ट समस्याओं के बाबत की आम जनता से बाचीत गोरखपुर महिला समीती द्वारा शिविर लगाकर रहगीरों के बीच बाटा गया थाज पदार और अंडर 19 सेलेक्शन मैच में बस्ती क्रिकेट टीम ने गोरखपुर क्रिकेट टीम को तीन विक्टों से हराया अब खबरे विस्तार से ग्राम स्वराज हवियान के अंतरगत ग्राम स्वराज दिवस का आयोजन शनिवार को विकाज भवन प्रांगण में किया गया जिसमें बहतर कार करने वाले ग्राम प्रधान अधिकारी करमचारी को समानित भी किया गया और प्रधानमंत्री आवास योजना, उजलवा योजना, स्वभाग्य योजना में बिद्दुत कनेक्शन का प्रमाडपत्र लाभार्थियों को दिया गया समारोह की अध्यक्षता बास गाउं के सांसद कमलेस पासवान ने की कायक्रम की शुरुवात डॉक्टर भीम राव अंबेटकर के चित्र पर मालयारपन और पुशिप अरपित करके किया गया कायक्रम को सम्मोधित करते हुए सांसद कमलेस पासवान ने कहा कि वर्तमान सरकार गरीबों को जीवन की मूलगूप सुबधाएं पहुचाने के लिए प्रयास कर रही है इसके लिए गाउं में चौपाल भी लगाया जा रहा है उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना, सौभागी योजना, उज्वला योजना, आयुश्मान भारत आदी योजनाओं की व्रिस्तित जानकारी दी इस मौके पर विधायक डॉक्टर राधा मुहंदा सगरवाल, विमलेश पासवान, शीतल पांडे और विधायक फते बहादूर सिंग ने अपने संबोधन में कहा कि योजनाओं को गाउं तक पहुचाने के लिए आम आदमी को जानकारी होना उसका जरूरी है चपाल के माध्यम से यह कारे किया जा रहा है, इस मौके पर जिलादिकारी के विजियन पांडे ने कहा कि जिले के 105 गाउं में ग्राम स्वराज अभियान के तहत 16 योजनाओं से पात्र विक्तियों को संत्रिप्त किया जा रहा है समारोह का संचालन सीडियो अनुसिंग ने किया आप जानते हैं के अंदर सरकार येवं राज सरकार मिलके एक भवी योजना आयूद किये 14 एप्रल याने विम्रा आमेटकर जी का दिवस से ये प्रारम हुआ है योजना में पांच तक ये योजना जारी रहेगा उसी का अंदर 86 गाउं वेवनी विलिज के अंदर सरकार ने चिनितर के दिये किसका विकास का गती दी में हो कहां गरीब लोग ज्यादा संक्या में रहते हैं और कहां सरकार ने चियासी गाउं का सुची हमें दिये राज सरकार ने गोर अत्रिक कहां कहां गराम समाज में सरकार ज्यादा है उसको जोड़ते हुए 19 गाउं अत्रिक उससे जोड़ दिये यानि टॉटल 105 गाउं का हम लोग विविन्द योजना में सुंतित करना है सासाथ नगरी चेतर में कहां एसी एसी बहुल्य चेतर ज्यादा है उसको एक वाड तुनाए गया है उसी साथ से यहां आज नगर पंचायत है यहां नगर पालिगार का वाड नंबर यह यह तुने हुए है इसी के अंदर हम लोग गर-गर जाकर के सर्वे किया थे जो टोटल एक तो पांच गाउ है यह लो वाड तुनोष नगर 5 अज है उस पर गरगर जा करके हम लोगों करमचारी सर्वे के एते 16 वेविनमय योजना है उसको सब guess mają किसी के डर पर कर Micro connection है किया नहीं गिजडर कें राखुवाल है के नहीं और कीकेया लगाना है किसका जंदन योजना के अंदर काता कुणुआना है किसका लोण का वबस्ता कराना है उसी तेपर तो तमाम विवाग है, इसमें तमाम केंदरे विवाग है येवा मुराजी विवाग है उसके अलबाप PSU केंदरी है जो बड़े-बड़े संगटरन है उनलोग भी शामिल है यह योजना तो अपुसर में आप ची बताने चाहता है। जन पदनिदिली का नेतरतों में योजना बहुत सपल रहा। प्रोजाना जन्प Convers निति अनी विजाएक जी सांसत जी मानिय मुक्य मंतु जी और मंतुरी जी अर गाउं में जाते थे छोफा लगाते पर सीदहीन रूबरी हो जाता हूं यह हो जाते हैं आपई भी जारी है आपर करशें का चौख तर क्लमी मानिय मुक्य मंतुरी गाउं जिबन में सफलता रहा, हमसे जन्ता से यह मांग की जा रहे हैं कि और भी गाओं में कवर करने हैं मेरा निवेदेन है, आप यह अनमदी देंगे, बागी बच्चा हुआ गाओं है, सबको हम अभियान दो महिने में चला करके, सारे गाओं के इस विदा पहुंचाएंगे यह भी आगे हम यूजना बना करके सरकार को बेज देंगे हम लोग जो जिल्ला अस्तर पर जो साधन है, उसी के अंदर कितने गाओं का हम अच्छा दित कर सकते हैं, सैट्टिट कर सकते हैं, उसी साथ से हम रंड़िती बुना करके, आगे भी जारी रखेंगे हमारे अधिती गणों को याउगत कराना चाहूंगा, कि यहां पे जो लाभार्टियों को आज बुलाए गया है और यहां पे वो अबस्त हुए है, इन में से तकरीबान साड़े तीन सो जो हमारे लाभार्टि है, सभी के सभी सभाग योजना से इस अभियान के दौर में ला हैं, जिनको प्रदान मंत्री आवास योजना के अंतरगात, मानिया योदि के संकार दवरा और सभाग योजना के अंतरगातиновी उपलब कराए गया और सभाग योजना के अंतरगात मुव्द्विजवत कर्डेक्शन दोनों उपलब कराए गया है इसमें उज्वला योजना के भी हमारे दस लभार्ती हैं जिन्हें इस अभियान के दौर में मुफ्त ग्यास सिलिंडर उपलब कराए गया है तो इस कारिकर में मुख्यता इही तीन योजनाओं को देखते हुए यहां पे लभार्तियों का मंत्रत किया ग आप सभी से रोबरों हों अपने ग्राम स्वासियों से रोबरों हों और आपका फीडवेक हमारे लिए बहुत ही महट तूल है इस क्रम में जो भी अभी हमारे क्लाय क्रम पाच महीं तक हिम्दार साथ लगे हैं इसमें आप बर्चल के हिस्सा लें और यह बहुत अच्छा है पंच में पंचायद में परमेश्वा का वास होता है तो ऐसे में पंचायद क्या सही में खुश है हमारे अधिकारी क्यातार कर रहे हैं किसरी भाशड़ी कर रहे हैं उसरी व्योजगाय का बखान कर रहे हैं वो जमीन पर कितना उतर रहा है एक अच्छा और से आप सभी के सा कास के लिए हमको पानी चाहिए पीने के लिए सुद्ध पानी चाहिए दूसरी समस्या गाव की है पानी के निकासी की गाव को सम्चित विकास नहीं किया गया है बिना कोई योजना रचना के बिना सिस्टम के बिना नक्सा के गाव में घर बनाए गये है गाव में नादी की का पानी कैसे जाए पंडो का पानी कहां जाए यह समसे बड़ी फ्रोंस्या है अच हजार दस हजार रूपया देतेगा उसके भी आर्थिक मदद की एक सीमा होती है लेकिन अगर सिर्फ बारा रूपय का इंफ्रोंस्या आप करा लेंगे तो आपके घर में ऐसी उचानक होने वाली किर्स्वी मृत्व के एवज में आपको दो लाख रूपय प्राक्त होंगे वो यह नहीं मालूम आप इस योजनाव का लाव क्यों नहीं ले पाते हैं तो आपको भी अपने अंदर हिर्दय में जाक कर देखना चाहिए हम ऐसी इमांदार सरकार के साथ स्वय मरा जिन्यती को रूप से कितना इमांदारी बरप्ते हैं योजना इस समय चला रहे हैं खास्तों से किसान कर लिया दिवस स्वास के संबन में स्वक्ष भारत दिवस उजूला दिवस राश्ती पंचायती राज दिवस गराम सवराज दिवस आयुसमा भारत दिवस कि तमाम लापकारी योजनाएं राज-जयोकेंदर की आपके बीच में पहुँच रही हैं.. आप जानते हैं來到 हमारे छेट्र में गाउँ की राजनीत गाउंसवाओं से सुरू होती है बलाक में आती है और बलाक से फिर जिले इस्तर पर आकर के तमाम योजनाएं योजनाओं का लाव आपको मिलता है मैं गाउं की तकलीफ को जानता हूं क्योंकि 1989 से लेकर के आज 2017 है मैं जनता के बीच में ही रह करके और लंबे अनुबहों के आधार पर मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि बड़ी लंबी चोड़ी तुटियां ग्राम इस्तर से और जिले इस्तर पर रही है और हम बराबर निरंतर उसमें सुधार तो बहुत किये लेकिन अभी भी जो आम जनमानस को लाव जनता को सरकार को देना चाहिए उसमें अभी हम पीछे हैं मित्रों खास तोर से प्रधान मंत्रिया वास योजना गाओं में जो रासन बढ़ता है अजर प्रधान चाहिट है और प्रधानी में उसने चुनाओं में आपने विरोज कर दिया तो आपको कत्ता ही रासन नहीं मिलता हो पार्टी बंदी अभी भी मौजूद है गाओं के अंदर और खास्तों से मैं उस जन्ता की बात कर रहा हूँ बिर्धा बिर्धवा विकलांग तमाम जो पेंसन की योजना गाओं में जाती है बहुत ज्यादा समय तो नहीं लेकिन तुर्गों वही गरीब जब भी हम जाते हैं तो गाओं में ख़ड़ा होता हमार पिर्शिनिया नाई भाई हमें इसको गंभीरता से लेना होगा आज मज़्द के माज़न से मैं अपने जिलादिकारी को भी कहना चाहूंगा कि गरामीर अंचलों में थोड़ा बिशे साथ को ध्यान देना पड़ेगा कुछ गंभीर समस्याएं गरामीर लेविल से सुरू होती हैं जो गाओं की राजमीर से लेकर के और जीले तक पहुंच जाती है आम आदमी कैसे लाब पावे जिसका कोई सोर्स नहीं जिसके पाव कोई वहां गाओं में नेता नहीं कोई पहरोकार नहीं हमें ये ब्योस्ता भी सुनिश्चित करनी चाहिए और इसके लिए हम जत्रतिधी जो आपके सामने इस मंच पर उपस्तित है हम एक संकल्प लेना चाहेंगे आज इस स्वराज योजना के तहर कि हम गाओं में जाएंगे गाओं में गरीबों को उसकी पात्ता की अनुरूप सरकार की जितनी होजना है गाओं तक पहुचाने का संकल्प हम ये पहुचाएंगे हम ये वादा आप से करते हैं समाज का जो आकरी वेक्ती है जो सत्तर साल के बाद भी उसको मूल भुद सुवदा नहीं मिली है ये सरकार उसको समर्पित है और उसी को लेकर पिसे चार वरसों में हम लोग उन्ह बिविन ये उजनाओं के अंतरगत इस समाज को विकास के गती से जोड़ने का काम हम लोग किये और मुझे लगता है इस ये उजनाओ के अंतरगत चौदर तारी से लगतार हम लोग पूरे देश में गाओं में चौपाल लगा कर गाओं में लोगों के बीच में जाकर जो हमारी योजना है, गरीब विक्तियों के लिए, हम लोग आपके बीच में बताने का काम करने साथियों तो बात करना चाहूंगा, परदान मंत्री अवास योजना की अंतरगत बहुत सारे परदान करने यहां उपस्तित हैं, मैं देख रहा हूं बहुत सारे लावात्ति भी हाँ उपस्तित होंगे, पहले काम नहीं हुआ, लेकिन दावे के साथ यह बात जरूर कहना चाहूंगा आज के दिन, कि जिस तरह गाओं में हम लोग चौपाल के वारपत, लोगों से रूबरू हो रहा है, और जो गाओं में जाकर यहां सर देखने कि अंद्रगत घर नहीं बंद है, अपने अगत जो वंचित वर्ग को लाव हुआ है, उसको अम लोग सब्दों में बया नहीं कर सकते हैं अजिए मैं अपने समस्त मेडिया बंदों से यहां पने सारे करमचारियों संदोर करूँगा कि यह कैमरा बद होना चाहिए पुलिस को उस समय काम्याबी मिली जब 2012 से फरार खोराबार थाने का 25 हज़ार का इनामी खोराबार का हिस्टी सीटर को उसने गिरफतार कर लिया मामने का खुलासा करते हुए S.P.C.T. विने कुमार सिंग ने बताया प्राइब के निर्देशन में इस्पेक्टर कोरा बार द्वार इसमें पोरा बार ठाने की पुलिस टीम को इस्टीम पुलिफ शामिन है दो हजार बार से गैंगेशन रेक्ट में फरार चल लाई अभीउक्त अभीउक्त इसके गिरफतारी के करम में नहूं पाने के करण पिछले इच्छे महीने पाले इसके इसके संबत की कुर्की करवाई भी की गई ते और इस पे इनाम गोशित रहा गया थे इसके पचीज ज पेट्रकोरा वान्या प्रिंटिंग पर साथ इसको बाज़ चगी के दवरा नकलीय जोड़ाय के पास दिन में जिरफतारी के इनका संगट्टित यह इनका काफी बड़ा परिवार है और इनका भी लंबा चोड़ा प्रादी के जिया सदीप चनका स्वेंपा इनके परिवार मुख्यमंत्री के प्राथमिक्ता वाले विकास कारियों की समिक्षा बैठक मंडडायुक्त अनील कुमार की अध्यक्षता में आयुक्त सभागारत में की गई जिसमें एम्ट निर्मार वाटर स्पोर्स कॉंप्लेक्स फर्टिलाइजर निर्मार सहित अन्य योजनाओं की प बैठक में कमिश्णर ने निर्मार अधीन एम्स के निर्मार में तेजी लाने का निर्देश भी दिया है डिना ठोगो जी उलाटर में कैंति हैं क्या एटार विलाु डुमार श्रीमार में ऑने तॉर्ट सिंस्समें एम्स काद उस्ट्भ संव मेंतों की पंदों जूर्ट सक्रांधियर बॉलाइजर कि दो तो हमें जोंड़ी आटरों के अन्ह तामगार आटरिय किगी ऑसागालारा इसके बाद सासा से एक लेडर आ गया था कि जिलानी पहरी वोदे की आजएक्षा में करें तो सबीत ही इसका उतरेगी जिलामी करेंगी तो फोटोरा अब में वहां से आगया तो हमें इक लिखेलिफ के लिखेलिफ इस समझ पर आउसे प्रेड़े में जाए ठाद करेंगे bाला करेंगी इसलिए त Som वरिष्ट पुलिस अधिक्षक शलम मातूर की अधिक्षता में व्यापारी सुरक्षा प्रकोस्ट की बैठक पुलिस लाइन सभागार में संपन हुई बैठक में पुर्वान्चल उद्योग व्यापार मंडल चेंबर आफ ट्रेडर्स दवाविक्रेता समिती गोरकपूर किराना कमेटी चेंबर्स आफ कामर्स सहित सभी टाउन हाल एरिया के व्यापारी मंडल और पदाधिकारी मौझूद रहें बैठक में व्यापारीयों के समस्याओं पर बिंदुवार चर्चा की गई जिसमें जनपद के व्यापारी सुरक्षा प्रकोस्ट को अत्यधिक प्रभावी बनाये जाने एवं व्यापारीयों की समस्याओं का त्वरित निराकरण किये जाने है तुर निर्देश दिया गया इस मौके पर SP क्राइम आलोक वर्मा भी मौजूद रहे गुरपुन्यूस से बात करते हुए SSP शलम माथुर ने बताया कि व्यापारियों की समस्या के त्वरित निस्तारण के लिए पूलिस बुरा प्रयास कर रही है जिले में व्यापारियों की सुरच्छा के लिए व्यभाग पूरी तरह से कटिवद्ध है आगे उन्होंने बताया सर वो आए अपना मुबाइल का रेड़ रहे है आप सामाल ले अंदा ले कि गाली क्यों दे रहे है इसके बात को ने बात शो गए दोनों ने हाता पाई होने लगी इसके बाद वो चोकी पे गए और चोकिंचार साब है दुकांदार को जब रस्ती दुकान से खीच करके मतलब आप सत्तों का वेज गयद करते हुए खीच करके चोकी पे लिए और इसके परिया तापा ही क्यों दर्वे अगो अपना वो सर जमानेत पे शूटे अगला बिंदो श्रीक पहरा खरे जवारा आदी जारा होंगा यह उसके बेटा के माद्लम से याद यह पास यह जबाद बाद का लिए बयपास हमनुकी वैटर्द में बहुत से समस्टाइं यहांने, वहांने जाने तकुक्त में विशुता है, में पढ़स, बढ़ सी ओगाते हैं, जहां जोटि प्लेट की समस्टा इनके सम्टाइज चिरवाओटेरे हैं, इस कारद हैं,visor मों की तूद्द यहांने हैं प्रफार पार मुटनल कर निए प्रवाजू हूं बेखिन कुमार जिनसवाल नामर मालसा है। और सर कुछ फ्रॉडम होती है जैसे किसी बगवाड़ी कैया को इस दिसकत होती है। जैसे किसी बगवाड़ी के लिए रिए पॉर्ट किया था लेकिन अपने सका पर बेखिए के चाहरा के चाहते हैं। जैसे किसी बगवाड़ी के लिए पर नामर्बार को इस दिसकता नहीं बताईए। आप खुद जिए आप एक वर्ट का पदी में जोग करें आप खुद ही कह रहें। तो आप जो है उसके पर पार से बात है और मेरा अमिशा है रिक्वेस्ट है पुलिस को थोड़ा सा सब्सक्राइब नहीं है। सही गलत पता बता है। हर जीर्ट में सही गलत को लगाने का भी समय लगता है। और आपकी समस्या का निदान इसा हो, कोई दिन ऐसा नहीं होता बड़ आप उस चीज को मन में रखने हैं या उपन नहीं बताएंगे। उसका दो नुकसान है। एक तो समस्या निदान नहीं होगा और तो हमारा करमकारी अगर गल्ती कर रहा है तो भी सहीं की नहीं है। दोनों चीजों के उपर आप ये प्रिवेदार नाजेश के वे आप अपने बात कर दिये बताईएं। और आजकल तो बहुत सारे दो मुनें वाटसब के उपर मेसेज बेसके हैं कि ये समझ के आए गईगा वीडियो बेसके हैं। क्योंकि भूजर की वेवस्ता आ गई है। सब्सके मर्जर से रिस्पॉंस की वेवस्ता है। आप सीजों करें। आपको ये भी नहीं कह सकते कि वह बात नहीं है। चीज़ा लगनों से गाड़ी का मुनेट इसका है। आप जिवूर अपनी बात करें। आप जानकारी मुक्वार्यारों की सब्सक्राइब कि अकुते शक्राइब करें। इनाम भूजित करने का मनलब अपरादी आप अपरादी आप जराद करने करता, बाह्री बाती के अपनी दिंन नहीं होता होगा। आपके आपके उसको घगा से बात नहीं करता हूँ, इस ताफता केस हुआ था, और उसके आप कुल तीन बार तीन चाहर दिन बार एक के पहर हुआता हूँ, किसी मोटर्साइगिं के लाधी की पायरी पढ़ने के पाद है, और बोविंग दिया दो नाम का क्विल लंता हूँ, उसको भी स्कीफ के साथ में के पता लिया, और उनकी भी जमाने जमाने से यहीं है पुरानी, उसमें यह भी पता लग रहा है कि अभी बात अन्वा होद रहे पाद की कोई जमाने पर ने में पायार करा हूँ, ताकि इस तरह से तीजों को हूँ दो बोल सकते हैं, तो बहुत जहर से लेडीजे जो है 1 किलोमेटर का गरा परता हैं अंदर में गेट से क्योंकि बस की सुमधा या कुछ आदब हम ही है तो लेडीज्य अ कि आप लोगों पहुं से प्निक हैयना को ढरति है। लेकिन हमारे जो देखाटते हैं, हो फिर डांकी तुटी है, वो सहे सामेलिस के बाउपे नहीं रहते। दोश्टी जो वेपारी दन के साथ है पिछली बार जो मीटिंग मीटी पहले तो उसको लेके क्या कारवाई हूँ क्या समस्या है और इसके अंदर कई जानकारी हम लोग तो पुल प्राप्टरी कर लिपकाश में आए कई प्रकरों का पूंज के उनका निस्टारंग भी हो आज की समस्या आईए और जल्दी अच्छा बोरती जल्दी सभेप दिन निस्टारंग किया जल्दी अश्का निस्का प्रतियोगी परिच्छा में गुरखपुर के दो होनहारों ने अपनी जगा पक्की की है जिसमें एक सहजनवा की रहने वाली अंकिता मिश्रा और दूसरे गुरखपुर के रेलवे कालोनी में रहने वाले अंसु शिर्वास्तों शामिल है अंशु सिर्वास्तों के घर जब इसकी सूचना मिली और वो सूचना खुद ही अंशु ने दी तो सभी घरवालों के खुशियों का ठीकाना ना रहा सुबा से ही अंशु के घर पर बधाई देने वालों का ताता लगा रहा हम अपने दर्शकों को बताते चले कि UPSC की IS की परिक्षा में अंशु सिर्वास्तों ने 163 रैंक प्राप्त की है इससे पहले अंशु लगातार तीन बार इंटर्व्यू दे चुके हैं लेकिन सफलता मिली तो चौथी बार में अंशु उसके पहले IIT दिली से बीटे करने के बाद मदरास के किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे थे लेकिन उनका सपना बचपन से ही आये सदिकारी का बनना था जो आज जाकर पूरा हुआ अंशु के पिता प्रभुनाज सिर्वास्तो रेलवे में कारेरत हैं और माता शीतला सिर्वास्तो ग्रिहनी हैं अंशु लगातार तीन सालों से साक्षादकार तक पहुँच रहे थे लेकिन फाइनल सेलेक्शन नहीं हो पा रहा था अपने हिम्मत को अपना हथियार बना कर चलने वाले अंशु ने चौथे प्रयास में सफलता प्राप्त की जो की गोरकपुर के लिए किसी गौरों से कम नहीं हमने अंशु के पिता और माता दोनों से बात की और उसके बारे में जानना चाहा कि किस तरह से उन्होंने इस सफलता को प्राप्त किया तो उन्होंने इस संदर में बताया उनका हादे की इच्छा था, वर्गाने पुल्या कर दिया, कैसे हाद शुरू से बहुत लगन के साथ महनद कर दे थे, और जो कर दे थे, वो कर कर के देखा दे थे, उसमें जो कोई कमी नहीं था इनकी सिख्छा दिछा कहां पर हो इनकी गोरगपूर में सब कुछ परहा लिखाई हुआ है, उन्होंने रेल्बे सीनियर से स्केंडरी स्कूल से हाई सूप करने के बाद, आई इटी डीली से मेकानिकल से उन्होंने आई टी आई बीटे किये, और उसके बाद चैनही में जब क करने के बादे है उन्होंने अपना इसक्रते कारना सुमकिआ हमोंने लिए पहांब में पर्ड़ी। आज बताईये वही रटा रटा या सवाल कैसा लग रहा है। कुछ खास चीजे बताएंगे उनके बारे में जो और भी लोगों को प्रेडित करें एक मा के तौर करें। कि है त offenses बताईये पलगा पडा या सिर्ट करना ही बताण ओरृगों करते हैं। कि मां प्राइत के लोग गज्वत्व करें जोड़ा है तर वही रटाएंगे थैसमेक्रों आज ़िवन मतेसं दोड़ा बताए लोगोיל मता में पांजनली कोई। तो एक हम प्यारी करेंगा। बढ़ें मैं उसका सुरू से लोगा था। कल रिजर्ट आया है। फोन की घंटी बजी होगी, धड़कने भी बढ़ेंगी। कैसा लगा उस समय। उस समय तो बहुत ड़गे, हम सचे कि क्या होगा। अब समय रहे हैं कि रिजर्ट आया हैं तो भी फोन किया। काई कि सुवरा बता भी ये थे, ये रिजर्टानी एक मामी काना है। तो सुवरा सा चींता था क्या होगा। अब प्वोन आय थां तो ड़ गए, पता ना किया। कुछ को पुरूंते हुखाय तो पुरूंते काय ममी हमारे वह भी यहां, कुछ तो मने अप्रोप। कुछी का मुट ठाकाना निकला। अशु आगया कुछी चलो लड़का महनत जा तो सौफल हो गया। क्या हम प्राइफ को है तो अपने बच्चे कराइंगे तो जरूर हिसे रहे होर दो हमाबाप नहीं ड़ागे नॉस कि झा reduz नी सब्सक्ष्मृकंगे तो बच्चे क्या ढंगे bütün विखें बहुत सब्सक्राइब गां चाही कोई न चाहिए मों संपती नहीं नहीं है यही अ एक और सवाल इसी में आता है कि उन्होंने आयाइटी किया उसके बार नौकरी विखी नौकरी छोड़ी कुछ मावाब होते हैं रोग देते हैं किया रहे क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं हम अपने दर्शकों को बताते चले की 163 रैंक प्राप्त किये अंसु सिर्वास तो अभी दिल्ली में हैं शरिवार को उत्तर प्रदेश मदर्शा सिक्षा परिसद्वारा मदर्शा बोल्ड परिक्षा को नकल भीहिन कराने के उद्देश से सीसी टीवी कैमरे और कड़ी सुरक्षा के बीच दस केंद्रों पर चल रही परिक्षा आज समाप्त हो गई जिसमें मुंशी, मौलवी, आलिम, कालिम और फाजिल में पंजिकरित कुल 2502 परिक्षार्थियों में से 1837 उपस्थित रहे और 665 अनुपस्थित रहे जबकि 1000 से अधिक परिक्षार्थी पहले ही परिक्षा छोड़ चुके हैं गुर्पुनियों से बात करते हुए जिला अल्प संखक कल्यान अधिकारी सन्यकुमार मिश्रा ने बताया यह जड़ गर्प्र做 harsh e verdade नदर्संट शिले ज़िए आपसे औरभी यह जह रढ़ चाह ज़ना टाइब जन पत के 10 अरम्ट का मैं बनाननcówा एसर अपरम पिएपारा मिंदेा। आज-स पर शेमाग दरिक्षास आढ़ा परिच्छा थी परिच्छा थी ने फाविदन किया था आज तक की रिपोर्ट के अंजार मुशी में कुल 33.45 परिच्छा थी उन्हीं में 33.25 परिच्छा थी चोड़ दी गए हैं परिच्छा नकल वीगीन शान परिच्छ ने थी इसी थी प्रकार के नकल कोई सुचना नहीं भाविगीन CCTV camera के निगणाने में परिच्छा संपन होई है और दो और टीन में कुछ की बिएट याईए कि भी परिच्छा हम नहीं है वो भी पूरी तरह से नकल भी और सिसीटी भी केमरे के लिगाने में सब्सक्राइब इसका जोना अंततक आता है उतरप्रदेश की लोगप्री योजना मुख्यमंत्री सामोहिक विवाह योजना के अंतरगर्त समय समय पर आये दिन सैकोडों जोडों का विवाह कराये जाता है इसी के अंतरगत रविवार को स्वहम मुख्यमंत्री आदित नात की उपस्तिती में सामोहिक विवाह का आयोजन गुरप पृविश्य देयाले के प्रांगण में किया जाएगा इसी के मद्दे नजर सुरक्षा व्यवस्ता और बागी अन्य व्यवस्ताओं की जानकारी और निरिक्षण के उद्देश थे डियम के अलावा विवाह अस्थल का निरिक्षण करते समय संबंधित विभागों के अन्य अधिकारी भी मुझूद रहे हम अपने दर्शकों को बताते चले कि रविवार को लगभग 600 से जादा जोडों का सामोहिक विवा होना तय है जिसको मुख्यमंत्री स्वैम अपना आशिरवाद देने गोरखपुर आएंगे चली ब्रेक में जाने से पहले जली जली दोबारा नजर डालेते आज की प्रमुख हैडलाइन्स पर ग्राम स्वराज अभियान के तहत आयोजित ग्राम स्वराज दिवस में बहतर कारी करने वाले ग्राम प्रधान अधिकारी करमचारी हुए सम्मानित डीम ने कहा जिले के 105 गाओं में ग्रामन स्वराज अभियान के तहत सोला योजनाओं से पात्र व्यक्तियों को किया जा रहा है संत्रिप्ट कई सालों से फरार 25 हजार का इनामी खोराबार का हिस्टी सीटर चड़ा पुलिस के हथ थे मुखी मंद्री के प्राथ मिक्ता वाले विकास कारियों की मंडला युक्त अनील कुमार ने की समीक्षा दिये आवश्चक बिशा निर्दे वरिस्ट पुलिस अधिक्षक कर शलब माथूर के अधिक्षता में संपन हुई व्यापारी सुरक्षा प्रकोस्ट की बैठक व्यापारीयों की समस्याओं के निराकरण का SSP ने दिया निर्दे गोरखुर के गोरव अन्शू सिर्वास्तों ने IS की परिक्षा में पाई काम्यावी घरवालों ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर दी बढ़ाई लगातार तीन बार इंटर्वियों के बाद चौथी बार मिली सफलता CCTV कैमरे और कड़ी सुरक्षा के बीच सकुसल संपन हुई दस केंद्रों पर चल रही मदर साब बोल्ड की परिक्षा मुख्यमंत्री सामुहिक विवाह योजना के कारिक्रम अस्थल का डियम ने किया निरिक्षन दिया आवश्यक निर्देश कारिक्रम में स्वैम उपस्थित रहेंगे सियम योगी आदितनाथ गोरखपुर के अंजुमन तालिमाते दीन ने प्रतिभाशाली छात्र छात्राओं को किया पुरश्क्रित कुषिनगर घटना की निस्पक्ष जाच की मांग को लेकर अखिल भारती विद्यारती परिशत के सदस्यों ने मंडला युक्त कारियाले के बाहर किया विरोध प्रदर्शन मिया सहाव इसलामिया इंटर कॉलेश से एंसी सी कैडिटों ने निकाली बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जन जागरुपता रैली आजाद भारत कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष केके शर्मा ने की प्रेस्वारता कहा सत्ता में आये तो बदल कर रख देंगे भारत की तस्वीर एक साल नई मिसाल चित्र प्रदर्शनी का जिलाजगारी के विजियन पांडेन ने किया उदगाटन ग्राम स्वराज योजना के अंतरगत लगाया गया वार्ड नमबर एक में कैम्प जन प्रतिमिंधियों ने किया योजनाओं का रियल्टी टेस्ट समस्याओं के बाबत की आम जनता से बाचीत गोरकपुर महिला समिती द्वारा शिविर लगाकर रहगीरों के बीच बाटा गया थाज पदार और अंडर 19 सेलेक्शन मैच में बस्ती क्रिकेट टीम ने गोरकपुर क्रिकेट टीन को तीन विक्तों से हराया हम चाहे कितने भी बड़े हो जाएं कुछ तौफे हम कभी नहीं भूरते जैसे घर आई नन ही खुशी के लिए दादा दादी का दुलार दिवाली पर मिठाई के डब्बे में छुपा मम्मी के लिए पापा का प्यार वो दिल से पूछा गया एक सवाल और उसके जवाब की तयारी में शुब आरंब का अशिर्वाद एश्प्रा चियत्तर सालों से परंपरा विश्वास की गोरकपुर न्यूज की तरफ से एक विशेस ओफर एश्प्रा के शोरूम पे जाए और जितने ग्राम के सोने के आभूशन आप खरीदेंगे उतने ही ग्राम के चांदी के आभूशन मुफ्त पाईए ब्रिक के बाद आपका फिर से इस बॉलिटेन में स्वागत चलिए बढ़ते हैं अगले ख़बर की तरफ गुरपुर के अंजबन तालिमाते दीन द्वारा जेरे इंतिजाम के वारसिक परिक्षा में विविध केंदरों में उपसचिव मौलाना जुनैद कुरैशी ने उतक्रिस्ट चात्र चात्राओं को उपहार भेट करके उन्हें सम्मानित किया इस दोरान डॉक्टर खालिद आजमी, डॉक्टर अजीज एहमद, महमूद, अलहाज असरफ, अली खान सहित, कई गणमाने लोग मौजूद रहे पुरसकार वित्रल के पस्चात, उपस्थित, अतिथियों ने छात्र चात्राओं के उतक्रिस्ट कारियों की सराहना करते उन्हें अपनी सुबकामनाई दी तालीम, सिखाएं, इनके एमान, इनके अफना, इनके उसने मामला, ये सारी चीजें हमें को सिखाने की जरूरत है मैं चाहता हूँ कि बच्चों को यहाद लगजाई कर दी जाए हमेरा का दो सो दो सब्सक्राओं की काह दो सिखा लो मोला में के मुहमद नम्हें अशरफ ली साथिया। सालीम, कुछ बजार दिनी दाली में कॉंसल की शुरुवात सन 1969 में की गई थी और मौलाना सेद अबुलहसन अली लजवी रामसुलाले इसके तकरीबान 40 साल तक सदर रहे इस वक्त मौलाना सेद मौम्मद रावे साथ जो आर इंडिया मुस्मी बस्मिल्ला वोट के सदर रहे वो इस दिनी ताली में कॉंसल के भी जनरल सिक्रेटरी है वो के भी सदर है और उनी की खियादत में ये काम ट्रैमरी सते पे बच्चों को दीनी तालीम और अस्री तालीम दिनाने के लिए ये चला है पूरे उटकर परदेश में जिसके तहरे तकरीबान 10 तालाग से ज्यादा मकादिब और मदारिस चल लें और उसी की एक चाफ अंजुमन तालीमाद दीन के नाम से यहां दिला घुरकूर के अंदर अपना काम कर रही है और उसी के तहद आज ये जल्टा मनफित किया गया है जितमें सालाणा मुक्तली मुकाबलों के अंदर तलवा ने शिर्कत की और उनको इनामाद दिये गए और यहां पर बड़े अटावी की तश्री बर्मा है जिनों ने यहां पर मुक्तली में अपने अप्राडात का इधार किया है बीते दिनों कुशी नगर के दुदही गाओं में रेलवे क्रोसिंग पर सवारी गाड़ी और एक स्कूली वैन में हुए दुरघटना में मारे गए मासूमों की घटना की निस्पक्छ जाच कराने की मांग को लेकर अखिल भारती विद्यार्थी परिशत के सदस्यों ने सनिवार को मंडलायू कार्याले के बाहर विरोध प्रदर्शन किया इस दौरान परिशत के सदस्यों ने अपनी मांग को लेकर जम कर नारे बाजियां भी की परिशद के सदस्यों ने ग्यापन के माध्यम से प्राइबेट स्कूलों द्वारा की जा रही मनमानी को बंद किये जाने डग्गा मार वाहनों पर ततकाल रोक लगाये जाने सहित कई अन्यमांग की ग्यापनियों से बात करते हुए परिशद के आकर्शन मिश्णा ने बताया कुषी नेगर का संगठन मंत्री हुए दारती परशत का हमारी जो मांग है कुषी नेगर के दुधी में जो रेल दुर घटना हुई है मुझको लगता आज पूरा देश वाकिफेस घटा से और प्रसाशन की आटियो विभाग की इस तरह की लापरवाही का ये परिणाम है कि इस तरह से जो है वहाँ दुर घटना हुई है और दुर घटना में इतने बच्चे मरे है प्रबंदक करीम खान की लापरवाही है कि ये लापरवाह वहां चालक है लेकिन एक बार भी उनके कान में जू नहीं रहेंगी इसी प्रकास से प्रसाशन की भी लापरवाही घटना होने के बाद जब घटनाएं हो जाती है परिवार मृत हो जाते है उसके बाद ये सरकार ये प्रसाशन जो है हरकत में आता है प्रसाशन अपनी ये लापरवाही की जिम्मदारी नहीं लेती है, तो विद्यारती पर्षध यहीं धरने पर बैठी रहेगी और तब तक बैठी रहेगी जब तक कमिश्णर हाजिर नहीं होते और कमिश्णर साहब के आने के बाद उनके विभागों कारियाले में बैठने वा शनिवार को मिया सहब इसलामिया इंटर कॉलेज के बक्षीपुर से एन्सीसी अधिकारी लेटिनेंट डॉक्टर वाहिद अली के निरत्रितों में विद्याले प्रांगड से एन्सीसी केडिटों ने जन जागरुकता अभियान के तहत रैली निकाली। रैली में एन्सीसी केडिट बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारों को पूरे उस्साह के साथ लगाते हुए निकले। रैली बक्षीपुर नखास चौक जुबली चौक होते हुए पुना विद्याले के प्रांगड में आकर समाप्त होई। रैली में हवलदार अमराय सीन केड़ेट मुहमद हमजा और अन एन्सीसी केड़ेट मवजूद रहें। गुरपनियू से बात करते हुए एन्सीसी अधिकारी लेफिनेंट डॉक्टर वाहिद अली ने कहा। यहां थोकान है। कुण वेटी पराव पराव त्राव त्राव के पजोड़ेकार हमें। कारव के वेटी पराव के भाव त्राव दुने सीन खोड़ें। बेदी बचाओं बेटी बचाओ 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 बेटी बचाओ बचाओ यह मादी जाइली जो है वो है बेटी बचाओ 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 पे रेली जाइली जन जागरुटा अभियान है प्रवाहित करके दिखा देगी इस संदर में उन्होंने आगे कहा प्रवारता है और प्रवा enriched प्रवा समय को समया पैसे क्या दाव में देना चाहिए हम जगा जगा नुपकर सभाई करके अपने नीपियां अपनी उसका बता दिया टैलिंग तो तपीपे इस तरह से अलग होगी आपकी यह पार्टी है सब तरह से अलग होगी इस तरह से नहीं होगी घरंपार पे जातिर्वार पे आने इंप्लाइमेंट पे सब और प्राइटी हमारी आने इंप्लाइमेंट के विजयन पांडियान ने किया सूचना एवं जन संपर्क विभाग लखनों द्वारा आयोजित इस तीन दिवसी प्रदर्शनी में प्रदेश के पिछले एक साल में विकास कारियों उपलब्धियों और अन्य कारियों को बखो भी दर्शाया गया है इस दोरान लखनों से आय प्रदर्शनी सहायक अनील शर्वा ने बताय कि प्रदर्शनी 29 एवं 30 अप्रेल को प्रात 10 बजे से 6 बजे तक आम जनता के लिए खुली रहेगी जिला सूचना कारियाले के मुहम्मद रफीक प्रभुनात कृष्मोहन सिंग सैनी ने उपस्तित लोगों को एक साल नई मिसाल विकास पुस्तिका का भी वितरर किया इस औसर पर सिटी मजिस्ट्रेट विवेक सिर्वास्तो राजे सिंग अमबुज प्रभाकर तिवारी एवं विश्विद्याले के छात्र छात्राय उपस्तित रहे ग्राम स्वराज योजना के अंतरगत आने वाले विभिन योजनाओं का रियल्टी टेस्ट करने के लिए कैम्प लगाकर विभिन योजनाओं के बारे में उसकी जमीनी हकीकत को जानने के लिए एक कालिक्रम का आयोजन किया गया कैम्प में मुख्य रूप से महापौर सिताराम जैसवाल, नगर विधायक डॉक्टर राधा मुहंदा सगरवाल, भाजपा के महानगर अध्यक्ष राहुल सिर्वास्तो एवं स्थानी पार्शद गणम उपस्थित रहे इस अउसर पर नगर विधायक न उपस्थित लोगों से उनकी समस्याओं के बारे में पूछा और स्वैम रियाल्टी टेस्ट करने के उदेश से वहाँ पर आई महिलाओं से बात की किताब आप में अंगरेजी किताब पढ़ना सिखा देंगे वह बात करो इतना समझ में आता हो आपको ये किताबे हिंदी में नहीं आती है क्या इसके लिए इंजा किताबे हिंदी में आती है आपने हाथ पे दिया है जी हाँ त्याना में आपका राम दरश राम दरश राम कौन कान लोग मकाम के लिए पैसा दिये है जरा हथ उखाए स्बी मुब से पैसा दिये है हद्बुनVideo मस्क्राइए सब्सक्लाइड हरा क Kenn otur ईस कि है कि चाइज को वारत मुस सम्झा रहे हैं उस्पा सिंग के पती को यहां है आप यूपर लिखी तारों पर यहां यह स्रीमन आपने किसको पैसा दिया है इनके पती को कि अधिया है आपको पैसा दिये हो किसको दिये हो ए जुदा साथ प्रूट करिये इनके नम चलो बैको तुम दूसरी और पादो पैसा दिया है यहां है नम करिए जाना में तुमारा किसको पैसा दिये हो किसको पैसा दिये हो यह बदल में खौन खड़ी है नम को देखी हो किसमा दिये हो भुंजा के मानोशी को बेजी होई पकसा और जाने नम करनगों करते दो दौसरी इसाई कि अमर जाएजा का वो खुलाए महाद भीजाने चार साहते है आद नारे मंट किम आजा नहीं आये नहीं के आहे है बिद्ध को फेर्गत रिख सब्सक्राइब आना ज़्यारा टारो चाल मे उना हा जदा है तो बादा करें कि उन्या ठोचहिल मांडा जवाइब करें किया एकी दॉत ही आया ठीपर को लिच सिमा रूपर को है मिल गएा किना है टोप gözा श१ी आखिया बहु मुत वादा किसको पादान पादा में जड़ा जाए निए अपस्टा कर दोड़ा बादान पादान आपकेशा नहीं कर दो है कि अपिछा था आपकी बाते सुन रहा था आपका बिधायक हूँ पुझे सुनना भी चाहिए और आप हमारे नागरिक हैं आपको बताना भी चाहिए पुझे बहुत अच्छा लगा है कि कुछ बहनों ने कुछ वरिस नागरिकों ने यहां खरे हो करके अपनी आपतियां दर्ज की हैं यह आपतियां आपकी राजी वावास योजना की हैं यह आपतियां आपकी चाह साल पहले की हैं पुर्धान मंत्री आवास योजना की आपति नहीं है एक रूपया भी किसी से नहीं लिया जा रहा इसना पे पहला किस एक लाप रूपया दूसरा किस एक लाप रूपया तिसरा किस पचास हजा रूपया पच्पन मकान का सुचना ये दे रहे हैं कि बन रहा है तो इना भारती पच्पन मकान का यहां है जो लोग रूपिया पाए हैं खरे हो जाये जरा एक जनी भारती रहो के बाद पच्पन भारती है जिनका मकान बन रहा है आख़ा हो जाका जेकर जेकर मकाम बनाता यह उपई का देला का? नाई देल हुआ जूट ना बोलिया बेटा पढ़ार मंतरी आवास की उजना में अगर किसी ने पैसा दिया हो तो बताए अठाई अठाई लाख रुपया मिल रहा है और एक रुपय के भृस्ताचार का आरोप नहीं मिल रहा एक रुपय का राजी आवास योनना भारती जन्ता पार्टी के कारकाल का योजना नहीं है यह इसके पहले के कारकाल की योजना है जो अब बंद रुचुकी है बावजूद इसके अगर नादिकों ने कहा कि उनको भी अखबार में आज आप पढ़े होंगे आज आई अखबार में बयान है कि जो लोग के पास जमीन नहीं है और प्रणान मत्रुपया तो सरकार जो मकाम बनवाएगी तो उसमें प्रात्मिक्ता पर मकाम मिलेगा अजसर जिसे भी मैं आगरा करूँगा और जो लोग पासद बनने के एक छुक है उनसे भी आगरा करूँगा उनलों को रुची लेके देखना चाहिए इन दिनों तेज धूप और भीशन गर्मी से आम जनता और राहगीर बेहाल है ऐसे में राहगीरों को राहत दिलाने के उदेश से गुरकूर महिला समीती द्वारा शिविर लगा कर उन्हें सर्बत, बिस्किट और अन्य खाद पदार्थ वित्रड किया गया इस दोरान समीती के प्रवंधक अरुना, डिम्पल, अन्जु, अनीता, सुनीता, पूजा, सहित समीती के कई सदस्या मौजूद रहें समीती का कहना है कि समास सेवा एक पुनीत कार्य है गर्मी के इस मौसम में रहगीरों के सहियों के लिए अन्य सामाजिक संगठनों को भी खुल कर सामने आना चाहिए शनिवार को रेलवे क्रिकेट ग्राउंड पर अंडर 19 क्रिकेट सेलेक्शन का चौथा और अन्तिम मैच गुरखपूर और बस्ती के बीच खेला गया पहले बल्लेबाजी करते हुए गुरखपूर की टीम निर्धारित 45 ओवरों में 7 विक्टों के नुकसान पर 193 रन बनाई गुरखपूर की तरफ से मौसिन खान ने सरवाधिक 54 रन और विक्रम यादाउं ने 40 रनों का योगदान दिया 194 रनों का पीछा करने उतरी बस्ती की टीम ने 7 विक्टों के नुकसान पर इस लक्ष को प्राप्त कर लिया बस्ती की तरफ से ग्यानेन चौधरी ने असीरन और चित्रांस सरवास्तों ने 54 रनों की पारी खेली जिसकी वज़ा से बस्ती ने 3 विक्टों से ये मैच जीत लिया तरस बस्ती की बस्तिक पाले कौन yeni भीक्त, धिनक बस्ती को विक्पत, टाओ good, बस्त्व है झा लो बस्तूड़ी具 और western Natale arc कि प्रमुक है पार चले चलने के पहले जल्दी फिर से नज़र डालेते हैं आज की प्रमुक हैडलाइन्स पर ग्राम स्वराज अभियान के तहट आयोजित ग्राम स्वराज दिवस में बहतर कारी करने वाले ग्राम प्रधान अधिकारी करमचारी हुए सम्मानित डीम ने कहा जिले के 105 गाओं में ग्राम स्वराज अभियान के तहट 16 योजनाओं से पात्र व्यक्तियों को किया जा रहा है संत्रिप्त कई सालों से फरार 25 हजार का इनामी खोराबार का हिस्टी सीटर चड़ा पुलिस के हथे SP सिटी विने कुमार सिन ने किया खुलासा मुखी मंद्री के प्राथ मिक्ता वाले विकास कारियों की मंडला युक्त अनील कुमार ने की समीक्षा दिये आवश्चक बिशा निर्दे वरिस्ट पुलिस अधिक्षक कर शलब माथूर की अध्यक्षता में संपन हुई व्यापारी स्टुरक्षा प्रकोस्त की बैठक व्यापारीयों की समस्याओं के निराकरण का SSP ने दिया निर्दे गोरखुर के गोरव अनुशू सिर्वास्तों ने IS की परिक्षा में पाई काम्यावी घरवालों ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर दी बढ़ाई लगातार तीन बार इंटर्वियों के बाद चौथी बार मिली सफलता CCTV कैमरे और कड़ी सुरक्षा के बीच सकुसल संपन हुई दस केंद्रों पर चल रही मदर साब बोर्ड की परिक्षा मुख्यमंत्री सामुहिक विवाह योजना के कारिक्रम अस्थल का डियम ने किया निरिक्षण दिया आवश्यक निर्देश कारिक्रम में स्वैम उपस्थित रहेंगे सियम योगी आदितनाथ गोरखपुर के अंजुमन तालिमाते दीन ने प्रतिभाशाली छात्र छात्राओं को किया पुरश्क्रित कुषिनगर घटना की निस्पक्ष जाच की मांग को लेकर अखिल भारती विद्यारती परिशत के सदस्यों ने मंडला युक्त कारियाले के बाहर किया विरोध प्रदर्शन मिया सहाव इसलामिया इंटर कॉलेश से एंसी सी कैडिटों ने निकाली बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जन जागरुपता रैली आजाद भारत कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष केके शर्मा ने की प्रेस्वारता कहा सत्ता में आये तो बदल कर रख देंगे भारत की तस्वीर एक साल नई मिसाल चित्र प्रदर्शनी का जिलाजगारी के विजयन पांडेयन ने किया उदगाटन ग्राम स्वराज योजना के अंसरगत लगाया गया वार्ड नमबर एक में कैम्प जन प्रतिमिंधियों ने किया योजनाओं का रियल्टी टेस्ट समस्याओं के बाबत की आम जनता से बाचीत गोरखपुर महिला समीती द्वारा शिविर लगाकर रहगीरों के बीच बाटा गया था ये पडार और अंडर 19 सेलेक्शन मैच में बस्ती क्रिकेट टीम ने गोरखपुर क्रिकेट टीम को तीन विक्टों से हराया इस बुलिटन में बस इतना ही तो अगले बुलिटन तक का करिये इंतजार और देखते रहे गोरखपुर न्यूज नमस्कार